सेक्टर छे सी मार्केट के व्यापारी लंबे समय से मोलवू समस्याओं से वन्चित हैं जिनमें प्रमुक पेजल, पूल की लाइट, सुलप शौचालाय में पानी का अभाव आदी शामिल है सेक्टर छे सी मार्केट में छोटे बड़े अनेक दुकानदारों द्वारा अपने व्यापारी का संचालन वर्षों से किया जा रहा है बराबर टेक्स बटाये जाने के बौजू सुधाओं के नाम पर इन्हें केवल आश्वाशन ही मिलता आया है बाजार में पेजल की समस्या प्रमुख है पानी लाने व्यापारियों को दूसरी ओर जाना पड़ता है इसी तरह सुलब का निर्मार तो करा दिया गया है लेकिन पानी की सुधा नहीं होने से इसमें ताला लगा कर रखा गया है सुलब सौचाले के बगल में इस्थित यूरेनल पॉइंट भी तूट चुका है नाले के उपर बने पूल का डामरी करण भी अब तक शुरू नहीं किया जा सका है इस पर इस्थानी व्यापारियों ने अपनी प्रतिक्रिया दी सक्टर्चियू मार्केट से यहां कई वर्सों से व्यापार कर रहा हूँ यहां की बहुत सारी जो समस्यां हैं उसके व्याव पे हम मीडिया के माद्याम से अधिकारियों को सुचित करना चाहते हैं यहां की जो जो समस्या है उसका निराकरन करें आज पिछले कई वर्सों से यहां पानी की बहुत बड़ी समस्या है लोग पानी के डबे ले लेकर के दूर जाकर के वहां से पानी लेकर के आते हैं पुल तो बन गया है, पुल पे अभी तक डामरी करण नहीं हुआ है, जगा-जगा पे गड्डे हैं, दो लिड़ा हैं, लायट भी नही है, उसके अलावा, उसके अलावा यहां पुल से लेकर के साई मंदिर तक पूरा अंधेरा च्छाया राता है, और अंधेरा च्छाया रा उसे लूट लिया उसकी गाड़ी को भी लेकर के भाग गए एक सौचाले बना है नगर निगम के द्वारा आज तीन साल हो गए है लेकिन उसमें पानी की विवस्था नहीं है उस सौचाले को ताला लगा हुआ है बंद पड़ा हुआ है अधिकारी मौदे से पार्षद मौदे सबी लोगों से सुचित करने के पश्चाथ भी कोई रिस्पॉंस नहीं मिलता है आज भी ताला लगा हुआ है सौचाले बंद पड़ा हुआ है नगर निगम का सुविधाया तो नगर निगम देती है लेकिन पूल रूप से नहीं देती है इसलिए हमारा यह निवेदन है कि जो मार्केट के समस्या है उसका निराकरन किया जाए और व्यापार में ब्रिधी आए बाराल नगर निगम और ब्यस्पी प्रबंधन से व्यापारियों ने सुधाय मोहिया कराने की गुहार लगाई है जिससे इने भी समस्याओं से निजात मिल सके ग्रैंड एशियन न्यूस के लिए संजय दुवे